हरपूर बुधर्ट थाना छेत्र के देवरिया गाउं में औरकेस्टर में हुए विवाद में हत्या कांड मामले में पुलिस ने एक और वांचित अव्युक्त को गरिफतार किया है गरिफतार किये गए अव्युक्त की पहचान सोनु यादो पुतर राम विरिची यादो निवासी देवरिया थाना हरपूर बुधर्ट जनपत गोरपूर के रूप में हुई है इस समझ में स्पी साउथ विवलकुमार शौस्तो ने बताया कि हरपूर बुधर्ट थाना छेतर के देवरिया गाउं में हुई हत्या कांड के मामले में एक और वांचित अव्युक्त को पुलिस ने थाना छेतर के कटगरती रहा के पास से गरिफतार किया है पुलिस इस हत्या कांड के मामले में पहले ही तीन आरोपियों को जेल भेच चुकी है बाकी पचे शेज अव्युक्तों को भी जल्द गरिफतार कर लिया जाएगा गरिफतार करने वाली पुलिस टीम में हरपूर बुधर्ट थाना प्रभारी प्रवेश कुमार सिंग, उप निरिचक सुरेंदर यादो, कांस्टेबल इसराफिल एहमद और अंशुमान यादो शामिल रहा संबन्द में गरफपूर नियूस से टेलिफून पर बात करते वे स्पी साउथ विफिल कुमाशे वास्तों ने कहा जाम में खत्कया हुई थी विदो दिन पहले, उसमें एक अविफ्थ, नामित अविफ्थ का शोनवी वादर अज गरफपार हुआ है तो पहले तीन अवर नामित अविफ्थ के जा चुके हैं, कुल 11 अविफ्थ हैं तो गरफपारी के लिए और दित्यास किया जा रहा है, शीज़ी सब गरफपारी की जाएगी तो तीन पहले पहले गरफपार हो चुके हैं, एक अज गरफपार हुआ है, सोनो जा दो चार हो चुके हैं और अभी जो बागी हैं उनकी गिरफ्तारी सीचे की जाएगी कीम लगी हुई है